हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट की सुनवाई करेगा Supreme Court. Supreme Court Adani group के खिलाफ आई हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की जांच कराने की मांग कराने वाली याचिका पर सुनवाई करेगा। कोर्ट में इस मामले में दूसरी याचिका दायर की गई है। याचिकाकर्ता एडवोकेट विशाल तिवारी ने मामले को चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली बेंच के सामने मामला उठाया। Supreme Court ने कहा कि मामले में पहले से पेंडिंग अर्जी के साथ इस मामले की भी सुनवाई शुक्रवार को होगी। याचिकाकर्ता वकील तिवारी ने Supreme Court को बताया कि ऐसी ही एक अर्जी Supreme Court में पेंडिंग है, जिसकी सुनवाई शुक्रवार को होनी है। एडवोकेट ने कहा कि हमारी अर्जी में गुहार है कि हिंडनबर्ग की रिसर्च रिपोर्ट की जांच के लिए Supreme Court के रिटायर्ड जस्टिस की अगुवाई में मामले की जांच हो। Supreme Court ने कहा कि मौजूदा अर्जी को पहले की अर्जी के साथ टैग किया जाए और शुक्रवार को सुनवाई की जाए। गैर मतलब है कि इससे पहले Supreme Court में अर्जी दाखिल कर America short seller firm Hindenburg research के नथन एंडरसन और भारत और अमेरिका में उनके सहयोगियों पर केस चलाने की गुहार लगाई गई है। Supreme Court में एडवोकेट एमएल शर्मा की ओर से अर्जी दाखिल कर आरोप लगाया गया है कि इन लोगों ने अडानी के शेयरों के को गैर तरीके से गिराने की साजिश की है। इसका मकसद यह है कि निर्दोष विशेषज्ञों को शोषण किया जा सके।